Hello everyone, welcome to Commerce Guru. तो आज हम लोग क्लास इलेवन का सब्जेक्ट Commercial Arithmetic, जिसको हम लोग शॉर्ट में सी ए ई बोलते हैं, ठीक है, जो आपका Term 2 Exam जून में होने वाली है, उसमें क्या-क्या टॉपिक पूछे जाएँगे उस टॉपिक के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ध्यान देंगे, आपका मई के महीना में टर्म 1 आपका हो चुका है, जो एमसीक्यू था। ये आपका टर्म 1 का सिलेबस है, जिसे आपको प्रिपेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं है, इससे आपको पढ़ना नहीं है, राइट। आपको क्या पढ़ना है उस टॉपिक के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ध्यान देंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है द्वितीय सार्वधिक परीक्षा पाठ्यक्रम, जो मार्च अप्रैल में होने वाला था, मार्च टू अप्रैल में, लेकिन इसे जून में लिया जा रहा है। इसमें सिर्फ हमें 4 चैप्टर पढ़ना है। सबसे पहला आपका है परसेंटेज, दूसरा हमारा दिया हुआ है सिंपल इंटरेस्ट, तीसरा दिया हुआ है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस, और चौथा topic discount and brokerage, right. ये 4 टॉपिक हमें करनी है और ये 4 टॉपिक से टोटल हमें 40 मार्क्स का पूछा जाएगा, जिसमें से आप याद रखेंगे ये जो 40 मार्क्स का आपका पूछा जाएगा, इसमें से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं रहेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें से आपका नहीं रहेगा। इसमें 3 ग्रुप में क्वेश्चन रहेंगे आपका। ग्रुप 1 में रहेगा very short answer type question. आपका अगर नंबर्स ऑफ क्वेश्चन की बात करी जाए तो इसमें टोटल आपका, अ, नंबर्स ऑफ क्वेश्चन की बात करी जाए तो टोटल आपका 19 क्वेश्चन होगा, जिसमें से आपको सिर्फ 13 क्वेश्चन बनाना है। 3 ग्रुप में क्वेश्चन होंगे। पहला ग्रुप होगा क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 7 तक, जिसमें से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 7 होंगे, जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन बनाना है, राइट। 5 क्वेश्चन बनाना है, जिसमें से प्रत्येक प्रश्न आपका 2 मार्क्स का होगा, टोटल आपका 10 मार्क्स हो जाएँगे, राइट। दूसरा जो ग्रुप आएगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, उसमें आपका क्वेश्चन नंबर 8 से लेके क्वेश्चन नंबर 14 तक रहेगा, जिसमें आपका सेकेंड ग्रुप में भी 7 क्वेश्चन होगा, उसमें से आपको कोई 5 क्वेश्चन बनाना है। प्रत्येक प्रश्न आपका 3 मार्क्स का होगा, यानी कि टोटल आपका 15 मार्क्स हो जाएगा, राइट। आपका ग्रुप 3 जो मिलेगा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, उसमें आपका क्वेश्चन नंबर 15 से लेके क्वेश्चन नंबर 19 तक रहेगा, और इसमें आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन 5 होंगे, जिसमें से आपका कोई 3 क्वेश्चन बनाना है। प्रत्येक प्रश्न आपका 5 मार्क्स का होगा, राइट। 5 इंटू 3 हो जाएगा आपका 15 मार्क्स, राइट। यानी कि 15 मार्क्स आपका ग्रुप थ्री से मिलेगा, यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, और फिफ्टीन मार्क्स मिलेगा आपको ग्रुप टू से शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, और टेन मार्क्स रहेगा आपका very short answer type question group one से, यानी कि टोटल मार्क्स जो आपका हो जाएगा फोर्टी मार्क्स का लिया जाएगा टर्म टू भी, राइट। यहाँ पे आपका याद रखेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं रहेगा, यहाँ पे जो रहेगा आपका सारा का सारा आपको सॉल्व करना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा, राइट। तो उसके लिए आपको अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट वाइज आपको समझना पड़ेगा, राइट। तो हम जल्द ही आपके चैनल Commerce Guru पे जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा मॉडल सेट जारी किया गया है, सेट वन का सॉल्यूशन बहुत जल्द ही हम लोग लेके अपने चैनल पर आ रहे हैं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।